टीम इंडिया के खिलाड़ियों को मालामाल करने जा रहा है BCCI. सैलरी बढ़ने के साथ मिलेगा बोनस। अभी एक टेस्ट और वनडे खेलने का मिलता है इतना पैसा। भारतीय क्रिकेट टीम के माथे से हटने वाला है एक बहुत बड़ा कलंक। BCCI ने लिया बड़ा फैसला, IPL से भी ज्यादा कमाई करेंगे क्रिकेटर। ईशान किशन और श्रेयस अय्यर के डोमेस्टिक क्रिकेट में भाग लेने से इनकार करने के बाद BCCI ने लिया है ये बड़ा फैसला। भारतीय क्रिकेट टीम के कई खिलाड़ी टेस्ट और घरेलू सीरीज को छोड़कर इंडियन प्रीमियर लीग पर ज्यादा फोकस करते हैं। टीम इंडिया के खिलाड़ियों पर यह आरोप कई बार लग चुका है। अब भारतीय cricket control board test format को बढ़ावा देने के लिए बड़ा कदम उठा सकता है। रिपोर्ट्स की माने तो BCCI टेस्ट मैच खेलने वाले खिलाड़ियों की सैलरी बढ़ा सकती है। इसके साथ ही सभी सीरीज में खेलने वाले प्लेयर्स को बोनस भी मिल सकता है। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर के मुताबिक BCCI आईपीएल 2024 के बाद टेस्ट प्लेयर्स की सैलरी बढ़ा सकती है। BCCI हर टेस्ट सीरीज में खेलने वाले प्लेयर्स को बोनस भी दे सकती है। बोर्ड ये बदलाव एक अहम वजह से करना चाहता है। कई प्लेयर्स आईपीएल में फिट रहने के लिए रणजी ट्रॉफी और घरेलू मैचों को छोड़ रहे हैं। हाल ही में ईशान किशन इसको लेकर चर्चा में रहे थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईशान ने BCCI के कहने के बावजूद झारखंड के लिए मैच नहीं खेला था। श्रेयस अय्यर ने भी रणजी ट्रॉफी का क्वार्टर फाइनल मैच छोड़ दिया था। ईशान किशन और श्रेयस अय्यर के डोमेस्टिक क्रिकेट में भाग लेने से इनकार करने के बाद ये फैसला किया गया है। इन दोनों ही खिलाड़ियों ने हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग 2024 को तरजीह दी थी। इस कारण दोनों ही रणजी मैचों से गायब रहे। BCCI सचिव जय शाह की कई चेतावनियों के बावजूद इन दोनों ही खिलाड़ियों ने रेड बॉल क्रिकेट से कन्नी काटी। वहीं ईशान किशन, श्रेयस अय्यर समेत ऐसे खिलाड़ियों को सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट से पूरी तरह हटाने की बात चल रही है। लेकिन ये देखना बाकी है कि इस संबंध में कोई सख्त फैसला लिया भी जाएगा या नहीं। वहीं मौजूदा समय की बात करें तो BCCI अभी तक एक टेस्ट मैच के लिए खिलाड़ियों को 15 लाख रुपए देती है। उनकी सैलरी 2016 में डबल कर दी गई थी। वहीं एक वनडे मैच के लिए खिलाड़ियों को 6 लाख रुपए मिलते हैं। एक टी ट्वेंटी मैच के लिए प्लेयर्स को 3 लाख रुपए सैलरी के तौर पर मिलते हैं। टीम इंडिया के खिलाड़ियों को ग्रेड के हिसाब से सालाना सैलरी भी दी जाती है। प्लेयर्स का बोर्ड के साथ कॉन्ट्रैक्ट होता है। बता दें कि खिलाड़ियों की सैलरी आईपीएल के बाद बढ़ सकती है। टीम इंडिया फिलहाल इंग्लैंड के खिलाफ 5 मैचों की टेस्ट सीरीज खेल रही है। भारत ने इस सीरीज में 3-1 की अजेय बढ़त बना ली है। इंग्लैंड ने सीरीज का पहला मैच 28 रनों से जीता था। भारत ने इसके बाद लगातार 3 मैच जीते हैं। वेल, अगर आप भी भारतीय क्रिकेट प्लेयर्स के बड़े वाले फैंस हैं तो इस गुड न्यूज पर वीडियो को एक लाइक कर शेयर जरूर करेंगे। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए सनातन टाइम्स। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।